नमस्कार साथियों, bpsc Wallah प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। साथियों, पिछले कुछ दिनों से खबरों के बाजार में लगातार एक अटकलें चल रही थीं कि क्या bpsc की परीक्षा 17 नवंबर को आयोजित की जाएगी या तो डेट बढ़ सकता है। अब यह कंफर्मेशन आ गया है, क्योंकि ये लगातार कहा जा रहा था कि परीक्षा अब 17 नवंबर को नहीं होगी बल्कि दिसंबर में परीक्षा जा सकती है और लगभग 15 दिसंबर के आसपास परीक्षा आयोजित होने की ऐसी संभावना है। इस संबंध में एक नया न्यूज आया है जो bpsc की ओर से आया है और ये कंफर्मेशन कह सकते हो कि जो परीक्षा है वो 17 नवंबर को आयोजित नहीं होने वाली है, ये परीक्षा अब दिसंबर माह में आयोजित होने वाली है। अब आप देख सकते हो कि सचिव बिहार लोक सेवा आयोग पटना, बिहार के सभी जिलाधिकारी को ये लेटर भेजा गया है और इसमें क्लियरली लिखा गया है, एकीकृत 70वीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के संचालन हेतु आवासन की व्यवस्था कराने के संबंध में, और ये लेटर में क्लियरली लिखा गया कि उपर्युक्त प्रासंगिक पत्र के संबंध में निर्देशानुसार कहना है कि उक्त परीक्षा दिनांक 17/11/2024 को संभावित थी, परंतु अपरिहार्य कारण से अब नई तिथि 13/12/2024 या 14/12/2024 हो सकता है। तो डेट जो है अब वो दिसंबर जा रहा है, 13/12 या 14/12, यानी कि 13 दिसंबर या 14 दिसंबर को परीक्षा होगा। और कहा गया है सबको कि 18/10/2024 तक उनको आवासन की सुविधा उपलब्ध करानी है। यानी कि अब यह कंफर्म हो गया कि परीक्षा जो है वो 17 नवंबर को नहीं होने वाली है, दिसंबर में परीक्षा होने वाली है, मिड दिसंबर में परीक्षा आयोजित कराई जाएगी। साथियों, अब इसके दो पहलू हो सकते हैं। आपको इस जो तिथि बढ़ी है इससे आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि देखो परीक्षा तो आपको देना ही है और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप सबके लिए। इस बार लगभग 2000 पदों के लिए bpsc ने वैकेंसी जारी किया है, जो bpsc के इतिहास में अपने आप में सबसे बड़ी वैकेंसी है और सारे पोस्ट के लिए जारी हुआ है, चाहे वो एसडीएम हो, डीएसपी हो, आपके सभी पसंदीदा पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी हुई है। तो परीक्षा तो तय है कि वो थोड़ा सा डिले होगा, लेकिन परीक्षा होने वाली जरूर है। तो आपको क्या करना है कि अभी परेशान नहीं होना, अपनी तैयारी को और ज्यादा धारदार बनाना है, उसमें और ज्यादा पेस लेकर आना है, क्योंकि जो लगभग आपको एक महीने का एक्स्ट्रा समय मिल रहा है इसे आप और बेहतर तरीके से तैयार कर सकते हो। वैसे विद्यार्थी जो काफी परेशान थे कि सर थोड़ा समय और मिल जाता तो हम अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते थे, हम पहले से तैयार उतने अच्छे से नहीं थे, तो अब आप सबके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप अपनी जो तैयारी की कमियां हैं उनको बेहतर तौर पर सुधार कर और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हो। तो ऐसे मौकों पर परेशान होने की बजाय आप पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव रहते हुए कंटिन्यूअस मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करते रहिए, कंटिन्यूअस अपने सिलेबस को रिवीजन करते रहिए और बस इंतजार कीजिए परीक्षा की तिथि की।
घोषणा की और परीक्षा तो होनी है, दिसंबर में हो, होनी है और उस दिन आपकी वो जो दो घंटे का समय होगा, उस दो घंटे में आपका परफॉर्मेंस इतना लाजवाब होना चाहिए कि आप मेंस की परीक्षा में शामिल हो सको। तो पॉजिटिव रहिए और पढ़ते रहिए। धन्यवाद साथियों, मिलते रहेंगे इसी bpsc Wallah के प्लेटफॉर्म पर। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।